Hello my dear friends, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, मैं आज आपको इस वीडियो में कंप्यूटर को फॉर्मेट करना सिखाऊंगा और इसके कुछ बेसिक ड्राइवर हैं और फॉर्मेटिंग के बाद क्या क्या इसमें सॉफ्टवेयर की नीड होती है, क्या क्या सॉफ्टवेयर हमें बेसिकली ऑफिस यूज़ के लिए लगते हैं, वो मैं आपको इसमें इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, जिससे कि आपको हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन भी टाइम पे मिल पाए। दोस्तों, मैं इस कंप्यूटर को फॉर्मेट करने के लिए पेन ड्राइव का यूज़ करूँगा। ये मेरे पास एक पेन ड्राइव है, तो इस पेन ड्राइव के थ्रू मैं इस सिस्टम को फॉर्मेट करूँगा। इस सिस्टम में ये प्रॉब्लम आ रही है कि इसकी विंडो चलते चलते ही बंद हो जाती है। अभी आपको ये स्क्रीन पे सही दिख रहा है, लेकिन इस पर कोई भी वर्क करते हैं हम तो वो वर्क करते करते सिस्टम ऑटोमेटिक ही बंद हो जाता है। और यहाँ इस पर साइड में भी विंडो एक्टिवेशन का एरर आता है, यहाँ लेफ़्ट साइड में यहाँ। तो मैं आज आपको ये कंप्यूटर को फॉर्मेट करके दिखाऊंगा। तो चलिए मैं इसको पेन ड्राइव को इसमें लगा लेता हूँ सिस्टम में। सिस्टम में पेन ड्राइव लगाने के बाद हमें अपना सिस्टम रीस्टार्ट करना पड़ेगा। तो जैसे ही हम अपने सिस्टम को रीस्टार्ट करेंगे तो हमें इस पर जो इसकी बूटेबल की होती है वो हमें प्रेस करना पड़ेगी। जैसे कि किसी में एफ़ टेन होती है, किसी में एफ़ ट्वेल्व, किसी में एस्केप की होती है, किसी में डिलीट होती है। तो वो हमें अपने सिस्टम की बूटेबल की पहले पता करना है, उसके बाद हमें रिस्टार्ट होते समय ये की को प्रेस करना है। तो देखिए दोस्तों, हमारी ये बूटेबल डिवाइस इसमें आ गई है। हमने एच पी की पेन ड्राइव लगाई थी, तो इस पर सेकंड नंबर पर हमारी एच पी की पेन ड्राइव ही दिख रही है। तो हमें इसको डाउन एरो की की मदद से सिलेक्ट करके इंटर करना है। इंटर हम जैसे ही करेंगे तो ये फॉर्मेटिंग के लिए आगे प्रोसेस होने लगेगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों, ये आप देख पा रहे हो कि ये फॉर्मेटिंग के लिए आगे कंटिन्यू हो गया है। तो अभी बस थोड़ा टाइम लगेगा इसको कंप्लीट होने में। तो ये स्क्रीन हटते ही जो नेक्स्ट स्क्रीन होगी वो उसका मैं आपको दिखाता हूँ। तो वीडियो मैं अभी यहाँ पे पॉज कर रहा हूँ। जैसे ये कंप्लीट प्रोसेस होती है, यहाँ पे आप देख रहे हो ये अभी थोड़ा सा ही हुआ है, बाकी ये पूरा होगा। तो मैं ये जैसे ही पूरा होता है तो उसके बाद मैं आपको आगे दिखाता हूँ।
तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये प्रोसेस होने के बाद हमारा ये वाला डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। तो इस पर सिंपली हमें नेक्स्ट पर ही क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद हमें सिंपली इंस्टॉल पर क्लिक करना है। इंस्टॉल पर क्लिक करने के बाद ये विंडो हमारी आगे इंस्टॉलेशन के लिए चली जाएगी। तो इसके बाद हमें क्या करना है वो मैं आपको आगे बताता हूँ। इसके बाद हमें यहाँ पे इस चेक बॉक्स पे चेक करके नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आप अपग्रेड भी कर सकते हैं और कस्टम भी कर सकते हैं अपने विंडो को। तो जैसे कि कस्टम करने के लिए अगर हमें कोई ड्राइव को फॉर्मेट करना है तो यहाँ हम ड्राइव ऑप्शन पर क्लिक करके अपनी जो भी पार्टीशन है उन पार्टीशन को हम फॉर्मेट भी कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। और डिलीट करने के बाद यहाँ पर तीन पार्टीशन हमें शो हो रहे हैं, तो तीनों की तीनों डिलीट हो जाएंगे। जैसे कि इस पर क्लिक करके हम डिलीट करेंगे तो ये भी डिलीट हो जाएगा, उसके बाद ये भी और ये भी। तो जैसे कि अभी मैंने तीन पार्टीशन बना लिए हैं, इनको मुझे डिलीट नहीं करना है, सिर्फ फॉर्मेट ही करना है। तो फॉर्मेट करने के लिए सिंपली हम इस पर फॉर्मेट बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे कि मुझे इसमें डी ड्राइव फॉर्मेट करनी है तो मैं इसमें डी को क्लिक करूँगा और ओके कर दूँगा, तो इसमें हमारी जो भी डी ड्राइव है वो फॉर्मेट हो जाएगी। और उसके बाद एक और ड्राइव है हमारे यहाँ, तो उसको भी मैं फॉर्मेट कर देता हूँ। बाकी ये जो फर्स्ट ड्राइव है ये हमारी सी ड्राइव है, इसमें हमें फॉर्मेट नहीं करना है। बाकी अगर आपको नीड है कि इसको भी फॉर्मेट करना है तो आप इसे भी फॉर्मेट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको फिर पूरे सॉफ्टवेयर हैं वो इसमें दोबारा से इंस्टॉल करने पड़ेंगे। तो बेसिकली अगर मैं इसको भी फॉर्मेट करता हूँ, जैसे कि मैं इसको भी फॉर्मेट कर देता हूँ, फिर उसके बाद आपको इसमें मैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वगैरह भी डाल के दिखा दूँगा। जैसे कि मैंने इसको फॉर्मेट किया, फॉर्मेट करने के बाद हमारे यहाँ पे टोटल ये स्पेस है, टोटल आप देख पा रहे हैं फ्री स्पेस भी उनचास पॉइंट आठ है, अभी यहाँ पे छत्तीस था। तो इसको करने के बाद सिंपली हमें नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद हमारी ये प्रोसेसिंग चालू हो जाएगी, ये कुछ समय तक चलेगी। तो जब तक ये प्रोसेस कंप्लीट होती है मैं वीडियो को पॉज करता हूँ, फिर ये प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपको आगे बताता हूँ। दोस्तों ये प्रोसेस होने के बाद हमारा कंप्यूटर एक बार रीस्टार्ट होगा। चाहे तो हम यहाँ से रीस्टार्ट पर क्लिक करके भी रीस्टार्ट कर सकते हैं, वरना ये दस सेकंड का टाइम लेता है, ऑटोमेटिक ही रीस्टार्ट हो जाता है।
अब ये सिस्टम हमारा ऑटोमेटिक ही रिस्टार्ट होने के लिए दोबारा रिस्टार्ट हो रहा है। इस पर सिंपली हमें इंटर भी आप दबा सकते थे, पर मेरे इंटर दबाने से पहले ही ये प्रोसेस कर लिया। अब हमारा सिस्टम रिस्टार्ट होके जो भी इसका डेस्कटॉप मेन्यू है उसके लिए प्रिपेयर होगा। उससे पहले हमें इस पर इसकी जो विंडो है उसको नाम देना पड़ेगा कि किस नाम से हम इस विंडो को यूज़ करेंगे। इसके बाद हमारे पास सिस्टम में सिंपली एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा इस सिस्टम पर, तो वहाँ हमें अपने ए, ए, कंप्यूटर को नाम देना होगा। दोस्तों ये प्रोसेस आपके सामने दोबारा आए तो आप एक बार अपने सिस्टम को रीस्टार्ट कर लीजिएगा और जो पेन ड्राइव हमने लगा रखी है उसको रिमूव कर लीजिएगा। तो मैं सिस्टम को दोबारा से रीस्टार्ट कर देता हूँ और जो पेन ड्राइव हमने लगा रखी है उसको मैं रिमूव कर लेता हूँ। सिस्टम रिस्टार्ट करने के लिए आप simply control alt delete button भी प्रेस कर सकते हैं। अगर ये काम ना करे तो आप सिंपली सिस्टम में रिस्टार्ट का बटन होता है उसको भी प्रेस कर सकते हैं। तो मैंने सिंपली इस बटन को प्रेस किया यहाँ से, तो ये हमारा रिस्टार्ट होने के लिए चला गया और जो हमारी पेन ड्राइव थी वो हमने रिमूव कर ली है। दोस्तों आप देख पा रहे हो कि हमारा जो सिस्टम है वो रिस्टार्ट हो रहा है। तो हम थोड़ा वेट करते हैं अपने सिस्टम का रिस्टार्ट होने के लिए। तो दोस्तों आप देख पा रहे हो हमारा सिस्टम रिस्टार्ट हो गया है और जो भी प्रोसेस हमारी ले, नहीं ले रहा था फॉर्मेटिंग के बाद, तो आप देख पा रहे हो ये हमारी प्रोसेसिंग के लिए आगे बढ़ गया है।
तो इसके बाद हमें सिंपली कुछ नहीं करना है, अपना जो सिस्ट, सिस्टम है उस हमें अपना सिस्टम नाम मांगेगा हमसे कि हमें अपने विंडो को क्या नाम देना है, तो वो नाम टाइप करना है। तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ उसको। ये प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद जो नेक्स्ट डायलॉग बॉक्स ओपन होगा हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पर, उसमें हमें क्या टाइप करना है मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पर ये वाला डायलॉग बॉक्स ओपन होके आएगा। तो ये हमसे हमारे कंप्यूटर को जो भी हम नाम देना चाहते हैं वो हम नाम दे सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे अपना भी नाम लिख सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल के लिए आपका नाम कृष्णा है तो हम यहाँ पे कृष्णा टाइप कर देंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे कृष्णा टाइप कर दिया है। कृष्णा टाइप करने के बाद सिंपली हमें यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद ये हमसे पासवर्ड मांगेगा, तो हम अगर इसको पासवर्ड देना चाहते हैं तो ठीक है, वरना हम यहाँ सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे तो ये हमारी प्रोसेस आगे बढ़ जाएगी। बाकी अगर आपके पास इस विंडो की एक वो प्रोडक्ट की है तो आप यहाँ इंटर कर सकते हैं, अदरवाइज़ इसको नॉर्मली आप यहाँ से चेक हटा दीजिए, क्योंकि ये ऑनलाइन चेक होती है। अगर पायरेसी विंडो आप चला रहे हैं तो इसको हटा दीजिए। Automatically activate window when I am online, जब आप ऑनलाइन हो गए तो ये ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगी। अगर आपके पास की है जब, की नहीं है तो इसको हटा दीजिए। उसके बाद इसको हम बाद में एक्टिवेट करेंगे। उसके बाद आप सिंपली इसको नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट करने के बाद इसमें हम आस्क मी लेटर भी कर सकते हैं। बाकी ये ऑप्शन है, इनके अंदर भी काफ़ी सेटिंग होती है, तो अभी हम इनको नहीं करते हुए आस्क मी लेटर करेंगे। उसके बाद हमारी ये विंडो है, इसको हमें टाइम एंड डेट सेलेक्ट करना होगा, जो भी हम टाइम जोन में रहते हैं अपने अनुसार, जो भी हमारा टाइम जोन चलता है। हमारे यहाँ कोलकाता, चेन्नई, कोलकाता, मुंबई, न्यू दिल्ली चलता है, तो हम यहाँ इसको सिलेक्ट करके और टू थाउजेंड ट्वेंटी टू फरवरी का महीना है, ट्वेंटी टू डेट है, और जो भी करंट टाइम है वो हमें यहाँ इंटर करना पड़ेगा। तो मैं टाइम अभी देखता हूँ क्या हो रहा है। टाइम अभी दस बज के बावन मिनट हो रहे हैं, तो टाइम भी ऑलमोस्ट इस पर ठीक ही है और पी एम चल रहा है, ठीक है। और उसको हमें सिंपली नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद ये हमारी ऑलमोस्ट विंडो कंप्लीट हो गई है। बस ये हमारी विंडो डेस्कटॉप के लिए प्रिपेयर हो रही है। अब ये जो विंडो है हमारी डेस्कटॉप स्क्रीन बनाने के लिए प्रिपेयर हो रही है। ये भी कुछ मिनटों में ही, थोड़ी देर में ये भी कंप्लीट हो जाएगी, तो हम थोड़ा वेट कर लेते हैं।
अब ये सिस्टम हमारा एक बार रिस्टार्ट हो गया है। रिस्टार्ट होने के बाद इसकी डेस्कटॉप विंडो है, डेस्कटॉप स्क्रीन प्रिपेयर होकर हमारे सामने आ जाएगी। ये हमारा डेस्कटॉप स्क्रीन के लिए प्रिपेयर हो रहा है और हमें बोल रहा है कि do not turn your computer, do not turn off your computer. हमें इसका पावर केबल है वो नहीं निकालना है और मैं इस सिचुएशन में हमारे कंप्यूटर को बंद नहीं करना है। तो दोस्तों ये डेस्कटॉप विंडो हमारी यहाँ पे आ गई है। अब ये सिस्टम जो भी है हमारा पूरी तरह से फॉर्मेट हो चुका है। अब इसमें जो भी बेसिक सॉफ्टवेयर है वो हम अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे कि ये एक ऑफिस सिस्टम है, तो ऑफिस सिस्टम में नॉर्मली माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का यूज़ होता ही है। तो इसमें बेसिकली माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का एक वर्जन हम इसमें इंस्टॉल कर देते हैं और गूगल क्रोम है और जो भी बेसिक सॉफ्टवेयर हैं वो हम इसमें इंस्टॉल कर देते हैं। तो दोस्तों इसमें सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के लिए हम अपने पेन ड्राइव को इसमें इंस्टॉल करते हैं, कंप्यूटर में लगाते हैं और सिंपली कोई भी एक माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का वर्जन हम इसमें इंस्टॉल कर देते हैं। जैसे कि हमारे पास दो हज़ार तीन भी है और दो हज़ार सात भी है, तो सिंपली दो हज़ार सात ही ठीक रहेगा, ज़्यादातर यही यूज़ करते हैं ऑफिस में। इसको इंस्टॉल करने के लिए हमें इंटर दबाना है और इसकी इसे सिंपली यस करके इसमें आगे प्रोसेस करना है हमें।
तो इसमें जो भी है ये सारे सॉफ्टवेयर बेसिक डाल के मैं सिस्टम को कंप्लीट कर लूँगा। तो यही सब है आज की वीडियो में। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। इससे हमें मोटिवेशन मिलता है आगे वीडियो बनाने के लिए और आपकी हेल्प करने के लिए। अब दोस्तों इसमें हम की पेस्ट कर देते हैं। की पेस्ट करने के बाद इसमें राइट का सिंबल आ जाएगा और इसको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद इस पर हमें चेक बॉक्स पर चेक करके कंटिन्यू करना है और हमें इसको कस्टमाइज़ करना चाहते हैं तो कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। जैसे कि हमें इसमें एम एस एक्सेस की ज़रूरत नहीं है, एक्सेल की ज़रूरत है और इस सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं है। ऑफिस ग्रुप नाम से है, इन पाथ की भी ज़रूरत नहीं है, इन्फो पाथ, नोटपैड की ज़रूरत है, आउटलुक की ज़रूरत नहीं है, पावर पॉइंट भी चाहिए, पब्लिशर भी है और ये भी ठीक है, वर्ड भी, फीचर्स भी ठीक है, टूल्स भी, बाकी सब ठीक है। इंस्टॉल सिंपली इसको करने के बाद हमें इंस्टॉल कर देना है। तो ये हमारा एम एस ऑफिस है, इंस्टॉल हो जाएगा। तो दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और कोई भी सवाल हो तो प्लीज़ प्लीज़ आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, जिससे कि आपको हमारे आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन टाइम पे मिल पाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।